Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Nokia 3.1 plus में यदि इसके चार्जिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे इसका चार्जिंग बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है, यदि इसका चार्जिंग बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है तो आप उसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैं इसमें जो इसका चार्जिंग का वेज है, इसका जो ट्रैक है वो कंप्लीट आपको बताने के साथ साथ आपको समझाने भी वाला हूँ कि हमारा जो चार्जिंग की सप्लाई है वो किन कंपोनेंट से होते हुए हमारी चार्जिंग आईसी में जाती है और चार्जिंग आईसी से किन कंपोनेंट से होते हुए हमारी इस बैटरी कनेक्टर पर आती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कंप्लीट आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर बिना किसी तरीके से अपना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं ये है हमारा इसका, यहाँ पर देख सकते हैं इसका चार्जिंग कनेक्टर है। इस चार्जिंग कनेक्टर पर आपको जो ये वाली पिन दिखाई दे रही है, इस पर आता है हमारे इसका चार्जिंग का प्लस वाली सप्लाई। दोस्तों हम इसकी पहले सप्लाई को अच्छे से समझ लेते हैं, उसके बाद हम आपको इसकी प्रॉब्लम और सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों आप यहां पर पहले वीडियो को अच्छे से देख ले, समझ ले, उसके बाद ही अपने मोबाइल में वर्क करें, नहीं तो शॉर्टिंग आ सकती है अगर आपने एक भी जंपर इधर से उधर कर दिया तो। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हमारी इसकी चार्जिंग की सप्लाई है, इसके सीसी बोर्ड के पीछे की साइड में, ठीक है, पीछे की साइड में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर ये कैपेसिटर लगा है, इस कैपेसिटर के यहाँ पर नीचे वाला पॉइंट है, इस पर हमारी इसकी चार्जिंग की प्लस वाली सप्लाई आती है यहाँ पर। उसके बाद हमारे आती है यहाँ पर इस वाले कैपेसिटर के अंदर, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाले कैपेसिटर में आती है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर ये लगा है, इसको हम मॉस्फेट भी बोल सकते हैं या फिर बोल सकते हैं एनवीपी। एनवीपी का मतलब होता है नेगेटिव वोल्टेज प्रोटेक्शन। कई कंडीशन में क्या होता है, अगर हमारे चार्जर सॉकेट से ज़्यादा वोल्टेज आता है तो सबसे पहले ये शॉर्ट होते हैं और नेगेटिव वोल्टेज को ग्राउंड कर देते हैं। और उसके बाद दोस्तों हमारे इस वाले पिन पर आता है, इसके इधर वाला जो पिन है उस पर हमारे इसका प्लस वाला वोल्टेज आता है। अब दोस्तों अगर आप इसको बिल्कुल निकाल भी देते हैं तो भी हमारा इसका चार्जिंग पर कोई इफेक्ट इतना नहीं होता है, इससे कोई दिक्कत नहीं होती। अगर ये ख़राब हो जाता है, जल जाता है तो उसको आप निकाल भी सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारी इसकी चार्जिंग की सप्लाई है वो आती है हमारे यहाँ पर, इसका जो मेन सीसी बोर्ड का मेन पत, इसका पता है, उसके इधर से जब आप काउंट करोगे, ठीक है, जब आपको इधर से काउंट करना है तो ये चार पिनें जो हैं इन पर हमारी इसकी सप्लाई आती है, ठीक है, चार्जिंग की प्लस वाली। और नीचे वाले भी जो चार पिनें होती हैं उस पर भी हमारी इसकी प्लस वाली सप्लाई रहती है। और उसी तरीके से दोस्तों हमारे जो ये मेन कनेक्टर जहाँ जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो मेन कनेक्टर दिखाई दे रहा है इसी के भी इधर से भी जब आप चार पिन यहाँ पर काउंट करोगे, चार पिन, इन चारों पिनों पर सप्लाई आती है और वापस इधर की जो चार पिनें हैं उस पर भी हमारी इसकी सप्लाई आ जाती है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये वाले जो सप्लाई है वो हमारे जाते हैं इस वाले टेस्ट पॉइंट पर, और उसके बाद दोस्तों ये हमारी सप्लाई आती है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, जो आपको ये वाला कैपेसिटर दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए इस वाले कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर आती है। यहाँ पर दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताता हूँ। देखो सबसे पहले इसकी सप्लाई हमारे इधर से इस पॉइंट पे जाती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट से निकलती है। इस पर आप ध्यान दें। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको वोल्टेज चेक करना है सबसे पहले तो इस टेस्ट पॉइंट पर कि आपके चार्जर सॉकेट से आपको यहाँ तक वोल्टेज पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है। उसके बाद आपको इस वाले पॉइंट पर भी चेक कर लेना है, उसके बाद इस पर भी चेक कर लेना है और उसके बाद इस पर भी चेक करना है। सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आपका ये वाला रजिस्टर ये ख़राब हो जाता है तो आपका यहाँ पर ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा, चार्जिंग वर्क नहीं करेगा। इसलिए आपको इस वाले पॉइंट पर भी आपको पाँच वोल्ट चेक कर लेना है। अगर आपको इधर नहीं मिल रहे हैं और इधर मिल रहे हैं तो आप इस पर से दोनों पर जंपर कर दोगे तो भी आपका चार्जिंग से कोई इफेक्ट नहीं होगा, आराम से वर्क करेगा। ये तो क्या होता है हमारे एक तरह से फ्यूज़ की तरह ही काम करता है। कई बार क्या होता है ज़्यादा सप्लाई आने की वजह से ये शॉर्ट हो जाते हैं और आगे सप्लाई नहीं पहुँचती, जिससे आगे का सर्किट डैमेज होने से बच जाता है। किसी में ओ वी पी आई सी होती है और किसी में ओ वी पी नहीं होती, तो कुछ इस तरह का सर्किट होता है, ठीक है। उसके बाद में इसकी जो प्लस वाली सप्लाई है दोस्तों वो आती है हमारे यहाँ पर। आपको ये कैपेसिटर दिखाई दे रहा होगा, ये वाला जो बड़े कैपेसिटर हैं, दो बड़े कैपेसिटर, इस बड़े कैपेसिटर के अंदर यहाँ पर हमारी इसकी सप्लाई आती है, इस पे आती है और उसके बाद इसमें आती है और उसके बाद हमारी इस चार्जिंग आईसी के अंदर चली जाती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर ये पी एम आई आई सी भी इसको बोल सकते हैं, सेकेंडरी पावर आईसी। और दोस्तों इसमें आती है। और उसके बाद दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपको यहाँ तक फाइनली इस कैपेसिटर पर आपको यहाँ पर जितना चार्जर सॉकेट पर वोल्टेज मिलता है जो पाँच वोल्ट के करीब होता है, वो सेम वोल्टेज आपको यहाँ पर मिलना चाहिए। अगर यहाँ पर ये वोल्टेज आपका नहीं मिलता है तो आप चार्जर सॉकेट के प्लस वाले पॉइंट से लेकर डायरेक्ट आप यहाँ तक जंपर भी कर दोगे तो भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारी इस आईसी के अंदर जैसे ही ये वोल्टेज आता है, जैसे ही ये वोल्टेज आता है तो ये हमारी आईसी वी बेट के वोल्टेज को बनाती है। मैं येलो कलर कर लेता हूँ, ये देखो वी बेट के वोल्टेज को बनाती है। किसका बनाती है? वी बेट मतलब वोल्टेज बैटरी, जो तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच होता है, वो आपको इस वाले कैपेसिटर पर देखने को मिलेगा, ठीक है। जो आपको मिलेगा इस वाले कैपेसिटर पर, जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, इस वाले कैपेसिटर पर, इस वाले कैपेसिटर पर यहाँ पर ये वोल्टेज आता है, वी बेट का वोल्टेज। जो वी बेट का वोल्टेज होता है वो हमारे इस वाले कैपेसिटर पर जाता है, जो तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच होता है, वी बेट, ठीक है। वी बेट लिख देता हूँ, वी बेट इस पे जाता है। और उसके बाद दोस्तों ये हमारी सप्लाई सीधा बैटरी कनेक्टर जो हमको दिखाई दे रहा है, बैटरी कनेक्टर यहाँ से सीधे सप्लाई आती है। हमारे इस बैटरी कनेक्टर के पास में आप देख सकते हैं जो छोटा सा रजिस्टर यहाँ पर ये लगा है, ये देखिए इस वाले रजिस्टर के अंदर यहाँ पर हमारी इसकी सप्लाई आती है। उसके बाद ऊपर की तरफ एन सी पॉइंट में आती है। एन सी का मतलब होता है नॉट कनेक्टेड, यहाँ पर कोई भी कंपोनेंट कनेक्ट नहीं है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको जो ये वाला टेस्ट पॉइंट दिखाई दे रहा होगा, इस वाले टेस्ट पॉइंट के अंदर यहाँ पर इसकी सप्लाई आ जाती है। और उसके बाद दोस्तों हमारी इस बैटरी कनेक्टर के इस वाले पॉइंट पर आ जाती है।
ठीक है, इस तरीके से होता है दोस्तों हमारे यहाँ पर इसका इसका Nokia 3.1 plus में चार्जिंग का वेज। तो दोस्तों आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना है कि कहाँ पर आपका वोल्टेज पहुँच रहा है और कहाँ पर नहीं पहुँच रहा है। तो जहाँ पर नहीं पहुँचता वहाँ पर जंपर कर दीजिए और अपनी प्रॉब्लम को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों मिलते हैं यार इसी तरह के इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।